नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, अगर आप H P L T commission 2020 जो दिसंबर 20 को होने जा रही है परीक्षा, उसकी तैयारियां कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बेहद उपयोगी है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो Lt commission की तैयारियां कर रहे थे उनके मैसेजेस और उनके कमेंट्स मुझे आ रहे थे कि सर आप इस तरीके का एक वीडियो लाएं जिसमें हम पारिभाषिक शब्दों के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर सकें। तो ये वाला वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी है दोस्तों। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि पारिभाषिक शब्द कहाँ कहाँ से प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे और कहाँ से आप इनको अपने फ़ोन के ज़रिए ही पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि पारिभाषिक शब्द कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं, ये बहुत ज़रूरी है, इसके बारे में आपने जानना है। तो देखिए, सबसे पहले जैसे आपके प्रशासनिक जो शब्द हो गए वहाँ से पूछे जाते हैं प्रशासन से रिलेटेड, फिर आपके वाणिज्य से रिलेटेड, बैंक से रिलेटेड, मैक्सिमम प्रश्न यहीं से बनने की संभावना रहती है। और इसके साथ ही साथ देखिए आपके जो लॉ वाले हैं, है ना, जो कानूनी शब्द हैं, उनको भी कई बार पूछा जाता है। जैसे आपने देखा होगा पिछली बार, जैसे महान्यायवादी, जैसे अमेंडमेंट, मतलब उनको हम पॉलिटिक्स में भी ले सकते हैं, आप उनको कानून के अंतर्गत भी ले सकते हैं, आप कहीं भी उसको मान सकते हैं। तो ये कुछ एक फील्ड्स हैं जहाँ से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए इनको आप कहाँ से पढ़ सकते हैं, तो पढ़ने के बहुत सारे सोर्सेज हैं। जैसे आपके पास कोई प्रायोजन मूलक हिंदी है, हिंदी की पुस्तक है, तो आप उसको पढ़िए। बीए सेकेंड ईयर में जो आती है वहाँ पर भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एक पेज या दो पेज में ही होते हैं, ज़्यादा नहीं होंगे वो। उनको आप अपने पास रख लीजिए, उनको पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर आपको एच जी पब्लिकेशन का जो व्याकरण भारती है वो वाली पुस्तक या वो वाला व्याकरण मिलता है तो उसमें भी बहुत सारे आपको पारिभाषिक शब्द मिल जाएंगे। एंड उसके अलावा जे पी एच सामान्य हिंदी की पुस्तक है, उसमें भी थोड़े बहुत आपको मिल सकते हैं आपके जो पारिभाषिक शब्द हैं वहाँ भी। और ये तो रही पुस्तकों से रिलेटेड बात दोस्तों। और भी जहाँ पर आपको लगता है व्याकरण है, अगर उसमें पारिभाषिक शब्दावली है तो आप उनको पढ़ सकते हैं। लेकिन इसके अलावा अपने फ़ोन के माध्यम से ही आप बहुत सारे पारिभाषिक शब्दों को पढ़ सकते हैं। और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से प्रीवियस ईयर में जो आपके प्रीवियस ईयर में जो शब्दावली जो पूछी गई थी वो कहीं ना कहीं आपके फ़ोन में ही उपलब्ध है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि आप अपने गूगल से किस तरीके से सर्च करते हैं, कर सकते हैं पारिभाषिक शब्दावली को। तो आपने सबसे पहले क्या कर लेना है, अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, ठीक है। तो जैसे ही आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे, देखिए यहाँ पर आपने सिंपली टाइप करना है आर बी एस ई। तो यहाँ पर देखिए दूसरे नंबर पर, हालांकि मैं इसको सर्च करते करते ही मुझे अचानक से ये पारिभाषिक शब्दावली मिल गई, तो मैं आपको भी ये चीज़ बता रहा हूँ कि आप भी नेट के ज़रिए ही इसको अपने फ़ोन में, लगभग दो मिनट का काम भी नहीं है ये, आप इसको ईज़िली कर देंगे। तो देखिए जैसे R B S C class plus two Hindi व्याकरण पारिभाषिक शब्दावली है, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके का सरफेस खुल के आ जाएगा। आपने थोड़ा सा स्क्रॉल ऊपर करते जाना है तो यहाँ पर देखिए इन्होंने पारिभाषिक शब्दावली के बारे में थोड़ा सा चीज़ पहले डिस्क्राइब भी की हुई है कि कौन कौन से शब्द हैं, है ना। ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग केंद्रीय राज्य मंत्रालयों, सरकारी कार्यालयों, स्वायत्त निकायों, उपक्रमों आदि में किया जाता है। ठीक है, तो वही है आपके जो राजनीति, संसद, प्रकाशन, स्वास्थ्य इत्यादि क्षेत्रों में यूज़ किए जाते हैं, वो आपके प्रशासनिक शब्दों के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें आपको ए से लेकर के जेड तक पूरे मिल जाएंगे। अगर आपको यकीन नहीं है दोस्तों तो प्रीवियस ईयर में देखना, आपने जो भी प्रश्न पूछे हैं लगभग आधे से ज़्यादा प्रश्न यहीं से पूछे गए हैं। जो शब्द हैं पारिभाषिक शब्द इधर से ही डाले गए थे। तो क्या पता एक आधा प्रश्न अगर आपका यहाँ से क्लियर हो जाता तो वो आपके लिए मच बेटर है और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो इसमें ए से लेकर के जेड तक जितने भी हैं देखिए वो सारे के सारे दिए हुए हैं और नीचे प्रश्न भी बना के दिए गए हैं। यहाँ से आप प्रश्नों के ज़रिए खुद सेल्फ एनालिसिस भी कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा है ये, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये तो होगी बात दोस्तों कि गूगल से आप कैसे सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा और भी है जो गूगल में आप देख सकते हैं, पर मुझे सबसे बेस्ट ये लगा क्योंकि 10 में से अगर 6 प्रश्न यहाँ से डाले जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं बात है। ठीक है, अब चलिए अब हम गूगल प्ले स्टोर में देखते हैं कि वहाँ से आप कैसे कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही मैंने गूगल प्ले स्टोर ओपन किया, वहाँ पर एन सी ई आर टी की बुक्स को मैंने ढूंढना चाहा कि क्या पता मैट्रिक और प्लस टू में वहाँ पर बच्चों को पारिभाषिक शब्दावली पढ़ाई जाती हो, लेकिन वहाँ पर मुझे कुछ भी नहीं मिला। तो वहाँ पर आपने क्या टाइप करना है, देखिए सिंपली यहाँ जो पहले नंबर पे देखिए जो इंस्टॉल्ड ऐप आ रहा है, इसमें लिखा है सरल प्रशासनिक शब्दावली पार्ट वन। तो यहाँ पर दोस्तों सिर्फ आपको पार्ट वन ही दिखेगा, है ना। तो इसमें भी बहुत सारे हैं, हालांकि इसमें सी तक ही हैं। इसको चलिए हम ओपन कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से खुलेगा। जैसे ही आप इसको इस तरीके से खोलेंगे देखिए थोड़ा सा ये टाइम लेगा। ये देखिए पहले जो पेज वाइज इसमें दिख जाएगा, ये आपके सामने दूसरा पेज खुल के आ गया। देखिए यहाँ से आप इसको जब अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे तो ये इस तरीके से ही दिखेगा और जो भी शब्द दिया है देखिए उसको पूरा व्याख्यायित किया हुआ है इसमें। हालांकि ये सी तक ही है दोस्तों, लेकिन ए, बी और सी में भी बहुत सारे जो शब्द हैं वो इन्होंने कवर अप किए हुए हैं। इसका पार्ट वन ही है, पार्ट टू मुझे नहीं मिला इसका। तो ये भी आपको हो सकता है एक आधा प्रश्न यहाँ से पूछ लिया जाए, ए और बी और सी जो अल्फ़ाबेट हैं उनसे जो शुरू होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये दूसरा सोर्स हो गया। ठीक है, तो यहाँ से भी आप पारिभाषिक शब्दावली को देख सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। खासकर आप उसके लिए गूगल में जो भी आता है देखना, वहाँ पर कई बार प्रीवियस ईयर के भी डाले होते हैं कि परीक्षा में जो भी पूछे जाते हैं, वहाँ से भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है। तो ये थे दोस्तों कुछ एक सोर्सेज जहाँ से आप जो पारिभाषिक शब्दावली है आपकी उसको अच्छे से आ, समझ सकते हैं कि कहाँ से कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा ये वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।